नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sarkari Today News के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आप सभी के लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि रेलवे में आ चुकी है बम्पर भर्ती। जी हां दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे RAILWAY TC भर्ती 2024 के बारे में, जिसकी नई भर्ती की नई सूचना जारी हो चुकी है। दोस्तों अगर आप भी रेलवे में नौकरी पाना चाहते हैं, टीसी की भर्ती के लिए आवेदन करना चाहते हैं, तो 24,500 पदों पर यह बम्पर भर्ती का नोटिफिकेशन जारी किया गया है रेलवे की तरफ से। दोस्तों टीटी यानी कि टिकट कलेक्टर के पद पर यह भर्ती निकाली गई है। अगर आप कक्षा 10वीं पास हैं, 12वीं पास है, स्नातक पास हैं, तो आप सभी अभ्यर्थी जो हैं रेलवे की इस नई भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो आज ही आवेदन कीजिएगा, आवेदन शुरू हो चुके हैं। बट उससे पहले वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा, स्टेप बाय स्टेप आपको भर्ती की संपूर्ण जानकारी देंगे। और जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और रोजाना सरकारी भर्ती और रेलवे भर्तियों की जानकारी के लिए हमारे official YouTube channel Sarkari today news को आज ही सब्सक्राइब कीजिएगा और घंटी का बेल आइकन जरूर दबाइएगा और प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे RAILWAY TC भर्ती 2024 के बारे में, जिसकी नई भर्ती की नई सूचना जारी हो चुकी है इस साल 2024 की। 24,500 से अधिक पदों पर यह भर्ती निकाली गई है। कक्षा 10वीं, 12वीं और स्नातक पास सभी के लिए भर्तियां निकाली गई हैं। रेलवे टीटी यानी कि टिकट कलेक्टर के पद पर यह भर्ती निकाली गई है, जिसके आवेदन शुरू हो चुके हैं। तो अन्य सभी जानकारी के लिए चलिए आपको सीधा वेबसाइट पर लेके चलते हैं। तो दोस्तों हमारी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो है Sarkari Today News dot com. यहाँ पर आपको सबसे पहले नई भर्तियों की जानकारी दी जाती है। दोस्तों आप चाहें तो इसे गूगल में भी टाइप करके सर्च कर सकते हैं। तो हम आ चुके हैं सीधा हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे railway TC clerk recruitment 2024 के बारे में। तो आरआरबी यानी कि इंडियन रेलवे की तरफ से आ चुकी है नई वैकेंसी, जो कि ग्रुप सी की भर्ती है। यहाँ पर तीन प्रकार के पद हैं, टिकट कलेक्टर टीसी के पद हैं और गुड गार्ड्स के पद हैं, स्टेशन मास्टर के पद हैं। 24,500 पदों पर यह भर्ती निकाली गई है। वहीं दोस्तों इसके आवेदन सिर्फ आपसे ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं। ऑल इंडिया के महिला पुरुष सभी अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। बात की जाए सैलरी की कि रेलवे की टीसी क्लर्क की भर्ती के लिए सैलरी कितनी मिल रही है, तो 21,700 से इक्यासी हजार रुपये महीना आपको सैलरी मिल रही है। वहीं चयन प्रक्रिया में सीबीटी बेस्ड एग्जाम लिया जाएगा, फिजिकल टेस्ट, मेडिकल टेस्ट और आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे। इस भर्ती के लिए जो उम्र सीमा है वो कम से कम 18 साल है, अधिकतम जो है 32 साल है और आयु सीमा में छूट भी है सरकार के नियम अनुसार। अब बात कर लेते हैं कि क्वालिफिकेशन यानी कि योग्यता क्या रखी गई है। तो कम से कम 10वीं पास अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। अगर आप 10वीं के अलावा 12वीं या स्नातक ग्रेजुएट पास है किसी भी विषय के अंतर्गत तो आप अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों इसके आवेदन जो है जुलाई से अगस्त तक चलेंगे और इसका लिंक यहाँ पर दिया गया है अप्लाई करने का। बाकी संपूर्ण जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।